तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं wrestling fans network. सबसे पहले शुरू करते हैं गाइस अपनी बातों को हम लोग Drew McIntyre से। तो Drew McIntyre जो है cm Punk को फेस करना चाहते हैं समर स्लैम में, ये उन्होंने क्लियर कर दिया है। काफ़ी सारे फैंस इस मैच के लिए ऑलरेडी डिमांड कर रहे हैं, हालांकि अभी मैकेंटायर चैंपियन नहीं बने, बट जो डिमांड्स है वो अभी से चालू हो चुकी है। लोग चाहते हैं कि cm Punk फेस करें Drew McIntyre को समर स्लैम के अंदर। Drew McIntyre ऑलमोस्ट कंफर्म है कि वो चैंपियन बनने वाले हैं एंड ये ऑलमोस्ट प्री डिटरमाइंड है, डब्ल्यू डब्ल्यू ने इसको लॉक करके रखा है, ऐसा फैंस का मानना है। अब अभी के हिसाब से भाई सवाल ये उठता है कि क्या वो समर स्लैम में cm Punk के अगेंस्ट चैंपियनशिप डिफेंड करेंगे। तो ये रिसेंट इंटरव्यू में उनसे सेम क्वेश्चन पूछा जाता है जिसका वो आंसर करते हैं एंड वो काफ़ी पॉजिटिव दिखते हैं इसके दौरान। कह, कहते हैं वो during an interview with Gorilla Position, Drew McIntyre confirms that he wants to defend the world title against CM Punk at SummerSlam. यानी कि मैकेंटायर ने खुद कंफर्म करा है कि मैं फेस करना चाहता हूँ cm Punk को, डिफेंड करना चाहता हूँ अपनी वर्ल्ड चैंपियनशिप रेसलमेनिया के बाद समर स्लैम के अंदर, जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू का अगला मेजर पीएलई होगा रेसलमेनिया के बाद अगर आप देखोगे तो। उन्होंने कहा कि देखो भाई वो ऐसा बंदा है कि अभी खुद रिहैब के अंदर है, वो रिहैब के अंदर भी इंजर्ड हो सकता है, वो ग्लास का बना हुआ है, यानी वो कब टूट जाए कब फूट जाए पता नहीं, लेकिन हाँ वो अगर रिकवर करता है, मेरे सामने आता है, तो फिर समर स्लैम के अंदर फिर से मैं उसे इंजर्ड कर दूंगा, जस्ट लाइक तुमने देखा होगा रॉयल रंबल। ये कुछ कहना है Drew McIntyre का। कहते हैं कि उसे फेस करूंगा, हराऊंगा, उसका घमंड तोड़ूंगा एंड ईजिली टाइटल रिटेन करूंगा, ये क्लेम करते हैं। तो अभी के हिसाब से भाई मैकेंटायर काफ़ी कॉन्फिडेंट दिख रहे हैं cm Punk को फेस करने के लिए, उनका बिलीव करना ऐसा। हालांकि कैलकुलेशन बहुत ही ज़्यादा टाइट है, अगर आप देखोगे तो आपको अगस्त स्टार्टिंग में देखने को मिलेगा समर स्लैम एंड अभी अप्रैल आने वाला है, तो अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त, यानी पाँच छः महीने का अंतर है। एंड cm Punk की इंजरी लगभग उसी टाइम पे जो है ख़त्म हो गया एंड वो रिकवर कर लेंगे, रिहैब से प्रॉपर निकल जाएंगे। तो ऐसे में सवाल ये है कि क्या वो तुरंत रिहैब के बाद रिटर्न कर लेंगे, क्वेश्चन ये अभी कंफर्म नहीं है, लेकिन cm Punk को फेस करना चाहते हैं Drew McIntyre. बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है the people's champion the great one Rock के बारे में। तो भाई आज रॉक का कॉन्सर्ट हुआ, आपने देखा होगा स्मैकडाउन के अंदर, आइकॉनिक कॉन्सर्ट, बहुत टाइम बाद लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा नॉस्टैल्जिया वाली चीज़ थी। लेकिन क्या आपको पता है कि ये वाला जो सेगमेंट था वो प्लान टाइमिंग से ज़्यादा चला गया। कहा जा रहा है यहाँ पे फाइटफुल की तरफ से the Rock's concert was only scheduled for one segment but those backstage told us of course they knew it would go longer. तो बताया जा रहा है कि जो ये सेगमेंट प्लान था ओरिजिनली एक पर्टिकुलर टाइम के लिए प्लान था, लेकिन वो टाइम जो है क्रॉस कर दिया रॉक ने एंड डब्ल्यू डब्ल्यू वालों को बैक स्टेज कहीं ना कहीं बिलीव था कि ये हो सकता है। अब ये चीज़ देखो मेरे हिसाब से गलत भी नहीं है, because W W की मेन स्टोरी है करेंटली है रोमन रॉक कोडी रॉलिंस, तो चाहे कोडी हो चाहे सेथ रॉलिंस चाहे रोमन चाहे रॉक चाहे पॉल हेमन, कुछ भी कोई भी इससे रिलेटेड है, तो अगर वो टाइम ले रहा है एक्स्ट्रा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, because ऐसा नहीं कि रेसलमेनिया हर महीने होता है, या फिर चलो रेसलमेनिया अगर होता भी है हर महीने या फिर कुछ भी मान लो, फिर भी रॉक भाई हमेशा रसल नहीं करते हैं एंड इतनी हाइप नहीं बनती है, तो इसमें अगर कोई कॉम्प्रोमाइज़ हो तो वो नहीं चलेगा, भले ही थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाए। तो पिछले दो तीन हफ्ते से हो रहा है कि रॉक थोड़ा ज़्यादा टाइम ले रहे हैं एंड डब्ल्यू डब्ल्यू को इससे कोई एज सच दिक्कत भी नहीं है। तो अभी के हिसाब से भाई बताया जा रहा है कि जो रॉक हैं वो स्मैकडाउन के अंदर जो अपना कॉन्सर्ट प्ले कर रहे थे, जिसमें वो रोस्टिंग कर रहे थे फुल कोडी रोड्स की, जहाँ पे स्टार डस्ट को भी दिखा दिया उन्होंने। तो ये वाला जो सेगमेंट था ओरिजिनली प्लान था थोड़े कम टाइम के लिए, लेकिन रॉक वापस से लिमिट्स क्रॉस करते हैं एंड पावर्स भी है थोड़ी सी, आपको मालूम है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में, तो उस वजह से सबको यूज़ करके वो टाइम लिमिट के ऊपर जाते हैं। बात करते हैं गाइस अगली स्टोरी के बारे में जो कि स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन को लेके। क्या आपको पता है कि आज का दिन कुछ है स्पेशल, और ये क्यों है मैं आपको बता दूं। आज है 3/16 Day, यानी कि 16 मार्च है आज। एंड आपको पता होगा स्टोन कोल्ड यानी कि 3/16। अब इसे आपको याद होगा पैंडमिक के टाइम पे जब ये डब्ल्यू डब्ल्यू ई बिना क्राउड के कर रही थी शोज वगैरह, तो उस टाइम हमें देखने को मिला था एक बहुत ही तगड़ा सेगमेंट स्टोन कोल्ड का, जहाँ बायरन सेक्सटन को इन्होंने मस्त स्टनर भी दिया था, तो बहुत तगड़ा था वो सेगमेंट। एंड अभी आज है 3/16 Day, तो हैप्पी 3/16 Day वाली चीज़ आप लोग चाहो तो कर सकते हो, आपके ऊपर है। अभी के हिसाब से एक चीज़ थी जो कि मुझे लगा कर लेते हैं कवर, because साल में एक ही बार आता है। बात कर लेते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में जो कि Roman Reigns को लेकर। एंड Roman Reigns के फैंस के लिए थोड़ी बड़ी वाली बैड न्यूज़ है। रेसलमेनिया के अंदर ये देखो ऑलमोस्ट कंफर्म है कि कोडी रोड्स रोमन को हराएंगे। कंडीशंस देख के यही लगता है कि ईजिली कोडी रोड्स रोमन को हरा देंगे, because उनको बिल्ड ऐसे ही करा जा रहा है। एंड साथ में अपडेट भी निकल के आई थी कि जो W W promo package prepare कर रही है उसमें कोडी रोड्स को अंडरडॉग दिखाया गया। एंड आपको मालूम है कि जिसको अंडरडॉग दिखाया जाता है ऐसे मेजर पीएलईज में उसको विक्ट्री मिलती ही है। तो Roman Reigns हारने के बाद रेसलमेनिया के अंदर एक लंबा चौड़ा लीव ले सकते हैं, यानी ब्रेक ले सकते हैं अच्छा खासा, ये कुछ बताया जा रहा है। अब ये ब्रेक कितना लंबा हो सकता है मैं आपको एक्सपेक्टेड बता सकता हूँ कि समर स्लैम क्रॉस करेगा, उससे भी ज़्यादा हो सकता है। मे भी हो सकता है कि सीधा आपको रोमन ईयर एंड में देखने को मिले, हालांकि इसके चांसेस थोड़े से कम है बट स्टिल पॉसिबिलिटी है। तो कहने का मतलब है कि हारने के बाद लीव तो लेंगे रोमन। अब या तो ये हो सकता है कि तुरंत हारने के बाद तुरंत लीव ले लिए, या नहीं तो हो सकता है कि हारने के बाद एक वीक अपीयर होने के बाद अपनी स्टेटमेंट डिलीवर करने के बाद एबसेंट हो गए। तो ये चीज़ भी बहुत लाइकली है, लेकिन एक लीव होगा, लंबा लीव होगा। तो ये एक थोड़ी सी बैड न्यूज़ है इस वीडियो के लिए। गाइस ये कुछ अपडेट्स है, ज़्यादा लंबा खींचूंगा नहीं, ये कुछ अपडेट्स थी। I hope सबको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मेरे तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर और भी ऐसी न्यूज़ वीडियोस आपको सब कुछ मिलते रहे टाइम टू टाइम। फॉलो कर सकते हैं Insta, Twitter and WhatsApp channel के लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, सब ज्वाइन वगैरह कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में।